ये dd free dish का M P two setup box है। इसको मैंने एक कस्टमर को सेल किया था और ये देखिए बारह नौ दो हज़ार इक्कीस को मैंने सेल किया था और तीन महीने की गारंटी दिया था मैंने। ये देखिए मेरा साइन भी है। तो दोस्तों इसमें दिक्कत एक आ गई है कि ये ऑन नहीं हो रहा है, ये चल नहीं रहा है, डेड कंडीशन में है। इसका जो डिस्प्ले ये ऑन नहीं हो रहा। देखिए मैं इसको प्लग में लगाता हूँ, स्विच ऑन करता हूँ तो ये देखिए ऑन नहीं हो रहा है बिल्कुल। इधर से देखिए स्विच भी ऑन है लेकिन डिस्प्ले में कुछ भी नहीं आ रहा है। तो दोस्तों इसको हम बनाने के लिए सीखेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि कुमार और आप देख रहे हैं the Ravi technical YouTube channel. दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल पर और इस वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहिए शुरू से लेकर अंत तक और इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि इस सेटअप बॉक्स में क्या फॉल्ट है और इसको हम कैसे रिपेयर कर सकते हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखिए, स्टेप बाय स्टेप, स्किप करके ना देखें। और पावर सप्लाई कार्ड या डी टी एच से रिलेटिव और सारी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पे के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका प्लेलिस्ट दे रखा है, वहाँ जाके पूरा प्लेलिस्ट आप देख सकते हैं, जिससे कि आप सेटअप बॉक्स को बनाना सीख सकते हैं बहुत बेहतर तरीके से। तो आज की इस वीडियो में इसको हम रिपेयर करना सीखेंगे और क्या फॉल्ट है ये खोलने के बाद पता चलेगा और इसका फॉल्ट हम ढूंढेंगे और उस फॉल्ट को रिपेयर भी करेंगे। तो चलिए दोस्तों, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बाजू में जो बेल आइकन है उस पर भी क्लिक कर लीजिए ताकि जब भी इस पर वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए देखने के लिए। तो चलिए इसको मैं ओपन कर लेता हूं। तो ये देखिए बिल्कुल नया है, अली का कार्ड है, बड़ी आई सी का है मदरबोर्ड और ये पावर सप्लाई कार्ड है। बिल्कुल चमकता हुआ आपको दिखाई दे रहा हो क्योंकि अभी सात दिन के आठ दिन हुआ है। तो तो इसको मैंने प्लग में लगा ही रखा है। तो इसका हम वोल्टेज चेक कर लेते हैं। तो आपके पास मल्टीमीटर होना चाहिए। तो मल्टीमीटर को सबसे पहले मैं इसका ए सी पॉइंट चेक करूँगा, स्विच चेक करूँगा, ठीक है। तो ए सी ए सी पे करूँगा इसको मैं, और यहाँ पे यहाँ पे वोल्टेज मैं चेक करूँगा, ठीक है। तो मल्टीमीटर को ए सी दो सौ छः सौ के रेंज में रखेंगे और यहाँ से से वोल्टेज चेक करेंगे। तो वोल्टेज देखिए दो सौ बत्तीस वोल्टेज आ रहा है, मतलब कि हमारा लीड वगैरह बिल्कुल ठीक है। अब इसके बाद आते हैं यहाँ पर, यहाँ पे डी सी पे करेंगे और यहाँ पर चेक करेंगे तो ये जो डी थ्री है और डी फोर, तो डी थ्री हमारा माइनस का हो गया, डी फोर प्लस का हो गया। तो यहाँ पे हम छह सौ के रेंज पे करके चेक करेंगे तो ये देखिए यहाँ भी हमारा डी सी वोल्टेज बिल्कुल आ रहा है तीन सौ तेरह वोल्ट। तो इसका मतलब ये है दोस्तों कि इसका ब्रिज रेक्टिफायर और ये वाला कॉइल और फ्यूज, ये कंडेंसर वगैरह सब ठीक ठाक है, जब यहाँ पे इतना वोल्टेज दिखाई दे रहा है। तो चलिए अब डायरेक्ट हम चलते हैं इसके इस सेक्शन में, यहाँ पे आ जाते हैं डायरेक्ट और यहाँ पे वोल्टेज चेक करेंगे। तो सबसे पहले ग्राउंड, ये जो ग्राउंड होता है इसको हम दो सौ के रेंज में करेंगे मल्टीमीटर को, और यहाँ से ग्राउंड ले लेते हैं ये वाला पिन, या आप डायरेक्ट यहाँ से भी ले सकते हैं, ठीक है, यहाँ से। तो फ़िलहाल मैं ग्राउंड जो कि यहाँ से ही लूँगा और यहाँ पे वोल्टेज चेक करूँगा बारह वोल्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो मल्टीमीटर में दो सौ के रेंज पर रखेंगे और यहाँ पे दूसरा पिन है तो यहाँ पर देखेंगे पंद्रह पॉइंट सिक्स वोल्ट आ रहा है, ठीक है। उसके बाद इसमें यहाँ चेक करेंगे हम, उसके बाद फिर हम यहाँ पे three point three volt check करेंगे तो थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट की जगह ज़ीरो पॉइंट नाइन वोल्ट आ रहा है, ठीक है। इधर पाँच वोल्ट चेक करेंगे तो पाँच वोल्ट पे टू पॉइंट कुछ वोल्ट आ रहा है। उसके बाद यहाँ पर आता है बारह वोल्ट, तो बारह वोल्ट की जगह वन पॉइंट सिक्स वोल्ट आ रहा है। तो आप यहाँ, अगर यहाँ आपको समझ में नहीं आ रहा तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो ग्राउंड में इसको रखता हूँ ऐसे और यहाँ पे चेक करता हूँ तो देखिए थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट की जगह ज़ीरो पॉइंट नाइन आ रहा है। उसके बाद बारह वोल्ट, बारह वोल्ट में वन पॉइंट एट सिक्स आ रहा है, चौबीस वोल्ट वाले में ज़ीरो आ रहा है, है ना, पाँच वोल्ट वाले में टू पॉइंट सिक्स आ रहा है। लेकिन जो यहाँ पर एम्पलीफायर के लिए दे रखा है यहाँ पे वोल्टेज पूरा आ रहा है, ठीक है, बारह वोल्ट का। तो इसमें फॉल्ट क्या हो सकता है दोस्तों? तो एक काम करते हैं, पहले इसको हम बाहर निकाल लेते हैं, उसके बाद वोल्टेज चेक करते हैं। तो उसको निकालने के बाद वोल्टेज चेक करते हैं तो यहाँ पे देखेंगे, इसको निकालने के बाद जब हम वोल्टेज चेक करते हैं तो यहाँ पे देखेंगे फोर पॉइंट सिक्स वोल्ट आ रहा है। उसके बाद बारह वोल्ट पे बारह वोल्ट पे पाँच पॉइंट पाँच वोल्ट आ रहा है। उसके बाद चौबीस वोल्ट पे चेक करेंगे तो ज़ीरो आ रहा है, कुछ नहीं आ रहा है। फिर उसके बाद पाँच वोल्ट पे पाँच पॉइंट पाँच वोल्ट आ रहा है। फिर इसको हम लगाकर चेक करते हैं। लगाने के बाद फिर चेक करते हैं तो देखेंगे फिर voltage drop हो गया। तो क्या दिक्कत हो सकता है दोस्तों? तो तो इसको मैं बंद कर देता हूँ और वोल्टेज मैं चेक करता हूँ। तो इसका मैं डायोड चेक कर लेता हूँ। बारह वोल्ट और चौबीस वोल्ट नहीं आ रहा है तो उसका वोल्टेज चेक डायोड चेक कर लेते हैं। तो डायोड चेक करने के लिए दोस्तों क्या काम करेंगे, तो ये देखेंगे पाँच वोल्ट का, ये बारह वोल्ट का और ये चौबीस वोल्ट का होता है, और ये वाला और ये दोनों तीन पॉइंट तीन वोल्ट का होता है। तो सबसे पहले बारह वोल्ट वाला देख लेते हैं। मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज पे रखेंगे और चेक करेंगे। तो एक साइड से वैल्यू बताना चाहिए, एक साइड से वैल्यू नहीं बताना चाहिए। तो इसमें एक साइड से वैल्यू बता दिया बारह वोल्ट वाला, ठीक है। उसके बाद आते हैं चौबीस वोल्ट वाला। तो चौबीस वोल्ट वाला हम चेक करते हैं तो कंटिन्यूटी बीप का साउंड आपको सुनाई दे रहा होगा। ये देखिए, इसका मतलब चौबीस वोल्ट वाला जो डायोड है वो शॉर्ट हुआ पड़ा है, जिस कारण से वोल्टेज आगे नहीं पहुंच पा रहा है। तो एक काम करते हैं, इसको हम निकाल लेते हैं बाहर और इस डायोड को हम चेंज करके देख लेते हैं। तो ये डायोड है, इसको मैं बाहर निकाल लेता हूँ। तो डायोड दोस्तों ये है एफ आर एक सौ सात नंबर, ठीक है, एफ आर एक सौ सात नंबर डायोड है। तो इसको मैं अब डायरेक्ट चेक कर लेता हूँ मल्टीमीटर से। तो एक साइड से वैल्यू, तो ये देखिए पूरा शॉर्ट बता रहा है, बीप का साउंड आपको सुनाई दे रहा होगा, ये शॉर्ट है डायोड। तो इसके जगह हम कोई दूसरा डायोड लगा लेते हैं।
तो एक डायोड ये है मेरे पास, एफ आर एक सौ सात है, तो इसको हम लगाकर चेक कर लेते हैं। तो लगाते समय ध्यान रखेंगे दोस्तों, जैसे निकाला है वैसे ही लगाएंगे हम। इधर एक वाइट कलर की पट्टी दिखाई दे रही होगी और यहाँ भी आप देखेंगे वाइट कलर की पट्टी आपको दिखाई देगा, तो उसी पे आपको लगाना है। तो वाइट कलर की पट्टी पे मैंने इसको लगा दिया है। बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया है हमारे पास कि चौबीस वोल्ट नहीं आ रहा है। तो चौबीस वोल्ट नहीं आने का कारण दोस्तों डायोड ख़राब हो सकता है, या फिर कॉयल होता है ट्रांसफार्मर का, अगर वो ख़राब हो तब भी ये दिक्कत आती है। और अगर चौबीस वोल्ट अगर आपसे नहीं हो पा रहा तो डायरेक्ट हटा सकते हैं, तब भी आपका सेटअप बॉक्स चल जाएगा। तो फ़िलहाल हमने डायोड लगा दिया है और हम चेक कर लेते हैं इसको चलाकर। तो इसको हमने इसमें कनेक्ट कर दिया है और अब देखते हैं ऑन करके। तो हम देख रहे हैं हमारा सेटअप बॉक्स अब ऑन हो गया है, ये देखिए। और इसका वोल्टेज भी चेक कर लेते हैं हम। तो डी सी टू हंड्रेड पे करेंगे और यहाँ ही रख लेते हैं ग्राउंड और वोल्टेज चेक कर लेते हैं यहाँ पे। तो ये देखिए थ्री पॉइंट फाइव वोल्ट, उसके बाद बारह वोल्ट, फिर उसके बाद चौबीस वोल्ट और उसके बाद पाँच वोल्ट, ये पूरे पूरे वोल्टेज हमारे आ गए हैं। तो दोस्तों एक डायोड ख़राब होने जा हो जाने के कारण ये हमारा सेटअप बॉक्स ऑन नहीं हो रहा था। तो इस तरह से आप इसको बना सकते हैं। अगर आपके पास और डायोड नहीं है तो बिना डायोड के भी आप चला सकते हैं। अगर उस डायोड को आप निकाल देंगे तब भी आपका सेटअप बॉक्स चलेगा। बस दिक्कत क्या है कि दोस्तों जब उस सेटअप बॉक्स को ऑटो स्कैन करेंगे तो चैनल सारे रिपीट होकर आएंगे। मान लो कि सौ चैनल आ रहे हैं, जब ऑटो स्कैन आप करेंगे तो दो सौ चैनल आपको दिखाई देंगे वहाँ। बस ये दिक्कत होता है, बाकी सारे चैनल आपके चलेंगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको इस वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद। बाय बाय दोस्तों।